नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। और दोस्तों, fide विश्व शतरंज चैंपियनशिप छठा राउंड एक और परिणाम लेकर के आया। और इससे पहले मुझे याद नहीं आ रहा, तो मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूं कि पहले छह मैच में चार परिणाम इस सदी मतलब दो हज़ार के बाद से जितनी भी विश्व चैंपियनशिप वन टू वन हुई हैं, किसी में भी ऐसे परिणाम नहीं आए कि पहले छः मैच में से जो है वो चार परिणाम निकल करके सामने आए। यहाँ पर दो बातें हैं। पहली बात जो एक मुझे लगता है, जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है कि आप देखें कि इनमें से दोनों में से कोई भी विश्व चैंपियन नहीं है, और इसीलिए यहाँ पर आपको एक बात दिख रही है कि दोनों जो है प्रेशर में ब्रेक हो रहे हैं, डिफेंस का जो लेवल है वो उतना हाई नहीं जा रहा है। तो ये एक कमाल की बात है और इससे हमें तो रिजल्ट देखने के लिए मिल रहे हैं, जो रिजल्ट जो है वो हमेशा अच्छे होते हैं गेम को आगे ले जाने के लिए। तो अनुभव है नेपो को ज़्यादा, लेकिन विश्व चैंपियन वो भी नहीं बने हैं, तो नर्वसनेस जो है वो कहीं ना कहीं है, दिख रही है कि एक्यूरेसी जब डिफेंस की बात आती है दोनों दबाव में जो है वो टूट रहे हैं। तो देखते हैं ये विश्व चैंपियनशिप आगे कैसे जाएगी। दिख तो रहा है कि भाई बहुत ही नेक टू नेक की लड़ाई होने वाली है। स्कोर हो गया है तीन तीन। एक और बात जो बड़ी आ, मुझे लगता है कि महत्वपूर्ण है कि आ, आप देखिए कि आ, कार्लसन के जाने के बाद, कार्लसन ने विश्व चैंपियनशिप बोला कि भाई हम नहीं खेलेंगे, उसके बाद एक और है कि दोनों के अंदर एक आग भी है कि यही वो मौका है, विश्व चैंपियन बनना, इतिहास में नाम लिखाना, हर किसी का ये सपना होता है। तो वो भी एक चीज़ है जो एक सपना जो है वो दोनों का पीछा कर रहा है। खैर, शतरंज के बोर्ड पर तो बहुत कुछ हो रहा है और अच्छी बात है। और आज तो कुछ अलग ही हुआ भाई, आज तो लंदन सिस्टम खेला गया है। तो आइए देखेंगे लंदन सिस्टम। और जब बोर्ड पर लंदन सिस्टम खेला डिंग लीरेन ने तो नेपो भी थोड़ा चौंक गए, क्योंकि लंदन सिस्टम उन्होंने भी जो है उम्मीद नहीं की थी कि आ, खेल के छठे राउंड में जो है लंदन सिस्टम का उपयोग किया जाएगा, वो भी जब सामने वाला जो है वो लीड में पीछे चल रहा होगा। तो ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट था दिन। और गेम की शुरुआत करते हैं। डी फोर से शुरुआत करी डिंग ने, knight F six, knight F three, D five. Nepomniachtchi पिछला मैच सफ़ेद मोहरों से जीत चुके थे, तो उनकी कोशिश होनी चाहिए थी कि मैच को होल्ड करना है, और ये ये एक बात थी। Bishop F four, C five, E three. तो यहाँ पर आ, हम जानते हैं बहुत सारे वेरिएशंस हैं, क्वीन बी सिक्स भी है, ई सिक्स भी है, नाइट सी सिक्स खेला जो सबसे मेन लाइन है। यहाँ पे भी वाइट चाहता है तो सी थ्री करके खेलता है, लेकिन डिंग सी थ्री के वेरिएशन को डिले कर रहे थे, उन्होंने खेला नाइट बी डी टू। यहाँ पर C into D four, E into D four, exchange variation खेला यहाँ पर नेपोमिन्सी ने। Now bishop F five, तो यहाँ पर वाइट करता है सी थ्री, ये सबसे मेन लाइन है। ई सिक्स, तो अपना डेवलपमेंट जो है वो जारी रखते हुए यहाँ पर हमने सबसे ज़्यादा देखा है क्वीन बी थ्री लाइन को, सबसे ज़्यादा हमने यही देखा है, queen B three, bishop D six, queen B seven, ये इस तरीके से एक क्रिटिकल लाइन है जो खेली जाती है। एनीवे, बिशप एफ फोर, तो यहाँ पर जो है डिंग खेलते हैं बिशप बी फाइव, ओके, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं खेला गया, पर फिर भी आ, इस लाइन को खेलने के मास्टर रहे हैं गाटा कामस्की, जो कि यू एस ए के टॉप प्लेयर हैं और रहे हैं, टॉप प्लेयर रहे हैं गाटा कामस्की। तो बिशप बी फाइव वही सबसे ज़्यादा जो है वो इस लाइन पर खेला करते थे। बिशप डी सिक्स यहाँ पे खेला नेपोमिन्सी ने, तो bishop into D six, queen into D six and then यहाँ पर कैसल कर लिया। तो यहाँ तक कामास्की के बहुत सारे गेम हैं एक्चुअली, सोलह पंद्रह सोलह गेम है जो कामास्की ने खेले हुए हैं, तो उसको ही फॉलो कर रहे थे डिंग लिरेन, कैसल किया यहाँ पर और यहाँ पर नेपो ने भी कैसल किया। और पोजीशन में कुछ भी ऐसा नहीं था यहाँ तक कि ऐसा लगे कि आ, कोई किसी को बहुत ज़्यादा खास बढ़त है। ज़रूर वाइट को थोड़ा सा स्पेस एडवांटेज है, पर उसके अलावा ऐसा कुछ नहीं था। ओके, रुक ई वन खेला यहाँ पर डिंग ने और नाउ यहाँ पर नेपो खेलते हैं एच सिक्स, जो कि एक मैच है गाटा कामेस्की और एक ग्रैंड मास्टर हैं टू सिक्स सिक्स टू के मार्क्यूस, दो हज़ार बीस में एक मैच हुआ है यहाँ पर, और वो मैच आगे ऐसे बढ़ा था A four, rook F C eight और बाद में जाके वाइट पीसेस से गाटा कामस्की उस मैच को जीते थे। यहाँ पर एच सिक्स के बाद यहाँ पर डिंग ने खेला नाइट ई फाइव, जो कि नॉवेल्टी है, मतलब इससे पहले नाइट ई फाइव नहीं खेला गया है। और इसका जो जवाब था यहाँ पर नेपो देते हैं, नाइट को अपने पीछे खींच लेते हैं ई सेवन पे। डिंग कंटिन्यू करते हैं ए फोर। अब ये ए फोर का कई बार आइडिया कैसा होता है कि अगर अपोनेंट ने ए सिक्स किया तो इसको ए फाइव करके छोड़ सकते हैं आप, और एक एक जिसको बोलते हैं ना माइनॉरिटी, एक सिंगल पान से आप दो पॉन को होल्ड कर सकते हैं, बी सिक्स पे एक होल्ड बना के रख सकते हैं। ए सिक्स हुआ, बिशप एफ वन ने बिशप को बचाए रखा यहाँ पर, इंपॉर्टेंट है। नाइट डी सेवन जाता है यहाँ पर और ई फाइव के नाइट पे एक प्रेशर डाल रहा है, एफ सिक्स की तैयारी हो सकती है। तो यहाँ पर डिंग जो है वो नाइट इंटू डी सेवन मार देते हैं, knight into D seven, queen into D seven और ए फाइव। और ये पोजीशन पे वाइट ऑलरेडी स्लाइटली बेटर था और उसका रीज़न है ये, एक तो ए फाइव का पॉन, दूसरा डी फोर का जो पॉन, तो जो ये E five C five B six पे हल्का सा कंट्रोल आ रहा है। तो आप देखो तो स्पेस में जो है यहाँ पर वाइट जो है वो फेवरेट है। दूसरा एक और आइडिया है कि जैसे कि अभी भी हम देखें तो ब्लैक के पास इस नाइट को लेकर के बहुत ज़्यादा अच्छे प्लान नहीं, लेकिन वाइट के पास एक प्लान जरूर है। Knight B three, knight C five बैठ सकता है, बी फोर कर सकते हैं, तो आप क्वीन साइड से पूरा ब्लॉकेट कर सकते हो बी सेवन पर प्रेशर रखते हुए। तो इस तरह के कुछ प्लान थे। तो इन्होंने सबसे पहले खेला क्वीन सी सेवन, तो क्वीन एफ थ्री लेकर के आप यहाँ पे आइडिया ये है कि जब भी आपको बी फोर करना है तो आपको सी थ्री पे तो सपोर्ट चाहिए ना, तो क्वीन एफ थ्री किया उन्होंने, तो रुक एफ सी एट आए, तो यहाँ पे रुक ए थ्री खेला डिंग ने। अब डिंग का rook A three actually double edge idea है। डबल एज आइडिया ये है कि मौका मिलेगा तो हम कर देंगे यहाँ पे बी फोर, और नहीं मिलेगा तो आगे चल के knight B three, knight C five और रुक बी थ्री से हम बी सेवन पे प्रेशर डाल सकते हैं। तो ये एक नेपो का सेकेंड आइडिया था और ये वो मोमेंट था जहाँ पर दिक्कत ये थी नेपो के लिए कि सही और एक्यूरेट चालें जो है वो ढूंढने की ज़रूरत थी। उन्होंने बिशप जी सिक्स खेला पहले, ओके, नाइट बी थ्री यहाँ पर आए, so now knight C six आते हैं वो। और यहाँ पर एक्चुअली में नेपो का एक प्लान था कि ए फाइव पे प्रेशर रखो और ई फाइव की तैयारी रखो, तो एक काउंटर प्ले वो क्रिएट कर रहे थे बोर्ड पर। यहाँ पर डिंग ने क्वीन जी थ्री खेला। मेरे ख्याल से बहुत कुछ हुआ बोर्ड पर मेरे ख्याल से, बट ये भी एक क्रिटिकल मोमेंट था गेम का जहाँ पर क्वीन इंटू जी थ्री मार के खेला जा सकता था। H G three, rook C seven, थोड़ा पेसिव जरूर है ये डेफिनेटली ब्लैक के लिए अभी भी, लेकिन ये बचना चाहिए, मतलब इस पर ऐसा कुछ बड़ा होना नहीं चाहिए। बिशप एफ फाइव और बाद में कभी मौका मिला कभी मौका मिला तो ये बिशप इधर से भी एक्टिवेट हो जाएगा, तो ये चलता, ये पोजीशन चलनी चाहिए थी। लेकिन नेपो ने यहाँ पे एक्सचेंज करने से मना कर दिया, क्वीन ई सेवन खेल दिया, ओके। और इस पोजीशन पे अब डिंग ने बड़ा एक बेहतरीन चाल खेली एच फोर। अब ये एक्चुअली में उनके ऊपर एक और प्रेशर बना रहे हैं, क्वीन साइड से तो बना ही रहे हैं, किंग साइड से भी चालू कर दिया उन्होंने एच फोर। अभी आने वाले समय में आइडिया रहेगा, जरूरत पड़ेगी तो एच फाइव भी खेलेंगे। और एक और इंपॉर्टेंट बात थी कि क्वीन जो अपोनेंट की पॉसिबिलिटी थी कि वो किंग साइड यहाँ से आके इस फ्रंट से एक्सचेंज करे ना कि उधर से, उसको भी जीरो कर दिया कि भाई अब तो नहीं आ सकते आप यहाँ पे, ओके। रुक ई एट खेला यहाँ पर नेपो ने, और नेपो ये साबित करने में जुट गए कि भाई ये जो क्वीन रखा है ये सही रखा है मैंने और इसको यूज़ करना है, ई फाइव खेलना है। और नेपो शायद यहाँ पर डिंग भाप गए कि ये ई फाइव जो काउंटर अगर आया तो ये उतना अच्छा नहीं होगा। डिंग ने खेला नाइट सी फाइव, नेपो ने खेल दिया ई फाइव। यहाँ पर रुक ए सी एट खेला जा सकता था, बेटर होता। रुक बी थ्री और रुक बी रुक बी थ्री के बाद ये ओके है पोजीशन, रुक सी सेवन भी खेला जा सकता है। But no even even sorry rook B three के बाद तो नाइट ए फाइव ही आ जाएगा, तो आप रुक बी थ्री नहीं खेल सकते, आपको यहाँ पे बी फोर खेलना पड़ेगा। हाँ, ये ये पोजीशन होता। खैर, तो उन्होंने किया डायरेक्ट ई फाइव। तो डायरेक्ट ई फाइव से क्या हुआ कि डिंग को रुक बी थ्री डायरेक्ट मिल गया। अब रुक इंटू बी सेवन का थ्रेट है। नाइट इंटू ए फाइव उन्होंने खेला, but rook into E five आया, क्वीन एफ सिक्स, तो रुक रुक ए थ्री, रुक को बचाया, नाइट सी फोर, तो यहाँ पर अपना बिशप दिया, bishop C four, B C four, and then यहाँ पर डिंग खेलते हैं एच फाइव और यहाँ पर इसको हटना पड़ेगा, यहाँ पर बिशप सी टू, तो now knight into B seven. और ये पोजीशन के बाद ऑलरेडी ऐसा लग रहा था कि एडवांटेज जो है वो डिंग के फेवर में जो है वो जा चुका है ऑलरेडी। रुक की पोजीशन देख लीजिए यहाँ पर, और नाइट भी जो है वो ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है compare to bishop. Queen B six यहाँ पर खेला, तो now knight D six, good move. आप देख सकते हो कि आप क्वीन डी सिक्स यहाँ पे जो है वो मार नहीं सकते हो because of ये थ्रेट की वजह से, और आपका क्वीन मर जाएगा। और अगर आपने क्वीन बी टू डायरेक्ट मारा तो knight E eight with the mating threat आ रहा है, तो इसीलिए ये जो चीज़ है वो काम नहीं कर रही थी यहाँ पर नेपो के लिए। तो नाइट डी सिक्स पे उन्होंने खेला rook E five, queen E five, queen B two, तो now rook A five, good move खेला यहाँ पर यहाँ पे नाइट सी फोर जो है वो अच्छा नहीं होता क्योंकि after queen C one, king H two, bishop D three, ये गड़बड़ है वाइट के लिए। तो रुक ए फाइव खेला उन्होंने और नाउ एक बार जो है अपने किंग को एच सेवन ले गए, क्योंकि जैसे यहाँ पे अगर क्वीन सी थ्री जाते तो नाइट ई एट आता, बहुत ही डेंजरसली आता। एफ सिक्स अगर आप मारोगे तो खैर कोई बात ही नहीं है, एक्सचेंज डाउन है और किंग का पोजीशन ख़राब है, और अगर नहीं मारते तो ये इस तरीके से जो है वो गेम ख़त्म हो जाता। बड़ी अच्छी अच्छी चालें लग रही थी वहाँ पे। तो किंग जो है वो काफ़ी क्रैम्प हो रहा था, कमज़ोर पड़ रहा था, रुक गेम में था नहीं। आ, सारी उम्मीद थी कि ये वजीर और ये ऊँट मिलकर के कुछ कमाल कर दें। तो रुक सी फाइव खेला उन्होंने, सी फोर पर प्रेशर रखा। अच्छा ओके, सो now जवाब दिया इन्होंने क्वीन सी वन। अच्छा ये वो मोमेंट था कि अगेन क्वीन सी थ्री ज़्यादा बेटर होता। क्वीन सी थ्री अगर रुक एफ सेवन, अगर यहाँ पे नाइट एफ सेवन खेलते हैं तो बिशप डी थ्री के बाद पोजीशन जो है वाइट को फेवर कर रही है, लेकिन ब्लैक के पास चांसेस हैं। और क्योंकि क्वीन सी वन और ज़रूरत पड़ने पर क्वीन डिफेंस में पीछे आ सकता है। ओके, अगर यहाँ पे क्वीन सी थ्री पे रुक सी सेवन वगैरह खेलते तो ये भी था कि यहाँ पर queen D two, rook F seven, queen G five के बाद जो है पोजीशन वो एक्चुअली में रुक जैसे ही फिफ्थ रैंक से हटता तो क्वीन जो है वो जी फाइव पे पहुँच जाता बचाने के लिए। तो ये पोजीशन इतनी आसान नहीं है क्योंकि यहाँ पे दो पास्ट पॉन ब्लैक के पास भी हैं। तो क्वीन सी वन लेकिन जब उन्होंने खेला और सी थ्री नहीं मारा, okay so king H two, F six खेला यहाँ पे, so now queen G three, और क्वीन जी थ्री बस नहीं था, यहाँ पे बहुत सारे थ्रेट क्रिएट हो रहे थे। रुक सी सेवन कभी भी आएगा, हालांकि वही ध्यान रखना है कि क्वीन जी फाइव अलाउ ना होने पाए। तो यहाँ पर इन्होंने किया ए फाइव। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर रुक ए सेवन खेल के वो, क्योंकि वो नाइट ई एट को अगर अलाउ करते हैं यहाँ पे तो क्या होता है, नाइट ई एट। अब मान लीजिए ए फाइव करते हैं तो यहाँ पे आप लोग सोच सकते हो एक ब्रिलियंट मूव आ रहा है, क्वीन इंटू जी सेवन और रुक इंटू जी सेवन, तो knight F six check, king H eight, rook C eight, और इस तरीके से चेकमेट हो जाती है। तो इसीलिए रुक ए सेवन जो है वो नहीं आ रहा था। तो उन्होंने क्या किया, नेपो ने ए फाइव किया, तो नाउ इन्होंने एक और पॉन रिकवर कर लिया, नाइट सी फोर, और उसके बाद दो पास्ट पॉन ऑलरेडी हैं, अगर कोई एंड गेम में जाने की जरूरत पड़ी तो नेपो ने उसका सॉरी डिंग ने उसका भी इंतजाम कर लिया था। A four, so now knight E three, bishop पर अटैक, और बिशप पर सिर्फ अटैक नहीं है, यहाँ पर आप देख सकते हो लाइट कलर पर अगर कंट्रोल गया तो किंग को प्रॉब्लम ही है। तो उन्होंने बिशप बी वन करके बचाया ताकि वो पॉन को आगे ले जाने में हेल्प भी करे। और then रुक सी सेवन खेला, यहाँ पर चेकमेट लगाई, सो रुक जी एट, तो now knight D five, king H eight हटे वो पीछे की तरफ क्योंकि knight into F six check आ रहा था। तो now rook A seven, ए वाले पॉन को कंट्रोल किया, ए थ्री आगे बढ़ा, so now knight E seven, rook पर अटैक, रुक एफ एट, तो नाउ यहाँ पर खेला D five, direct knight G six भी खेल सकते थे। Now A to, तो यहाँ पर ज़बरदस्त फिनिश किया डिंग ने, क्वीन सी सेवन खेला, अभी थ्रेट है नाइट जी सिक्स और चेकमेट का, तो उन्होंने खेला king H seven, knight G six, rook G eight, but after queen F seven जो है यहाँ पर रिजाइन कर दिया क्योंकि <laughs> आने वाले टाइम में अब थ्रेट आ रहा है, even rook into G eight और आप किंग से मारोगे तो चेक और चेकमेट लगा हुआ है यहाँ पर। जैसे फॉर एग्जाम्पल बताओ, यहाँ पे क्वीन बना दिया जाए तो ये सिंपल जो है यहाँ पे आके मार देंगे क्वीन को और उसके बाद जा कर के वही थ्रेट लगेगा, क्वीन इंटू जी एट का थ्रेट जो है वो अलाइव है। तो ये मैच को बचाना जो है वो लगभग असंभव था, तो इसीलिए इस पोजीशन पे जो है रिज़ाइन कर दिया। आफ्टर क्वीन एफ सेवन जो है यहाँ पर नेपो ने जो है वो हार स्वीकार कर ली। तो ये एक बेहतरीन जीत डिंग लीरेन के लिए, और डिंग लीरेन ने जो है स्कोर जो है अब कर दिया है तीन तीन। और ये विश्व चैंपियनशिप जो है अब अब इस विश्व चैंपियनशिप में आठ राउंड और बाकी हैं, और जिस तरह से परिणाम आ रहे हैं बैक टू बैक, अब कहना वाकई मुश्किल हो रहा है कि कौन जीत सकता है विश्व चैंपियनशिप। आपको क्या लगता है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं।